यशो मती महिया के नंदे लाला पर ये तो सुखी रहते हैं, जल भी तो चाहिए हमें नदी से राना पड़ेगो महिया ने नदी के पाद जानी को मना किवा है जे रहे यो जल पर या तो कैसे लाए शेंकला बनाते हैं जे लाए ये खादे हैं स्वामी स्वामी काना इंजे उद्जान बनाते हैं काना इंजे उद्जान बनाते हैं एक बार मेर बन्दा है फिर मैं बनूँगा उसका भारी जुपकली सर्वतम प्रहरी है तुँ लो सकाओ बन गया गोकुल के राजकुमार का महल थेरो थेरो इस पे काना के कोई ध्वजा तो है नहीं इधर उधर खोजने की आवश्यता नहीं है प्रभू ध्वजा तो आपके पास ही है फोजा का प्रभन मैं कर दूँगो बास एक डंडी चीए मुझे ये रही डंडी इसका पस चले तो ये डंडी भी खा दे शेंता माद कर सुबल तेरे खाने के लिए डंडी से उत्ता मस्तु है वेर पास नहाल बनने के आरंडी चीए मैं अभोगो राज सी भोग ये री द्वाचा और ये री उसकी डंडी मैं अभोगो राज सी अभोगो राज सी अभोगो मैं अभोगो मैं अभोगो मैं अभोगो मैं अभोगो मैं अभोगो अभोगो अरे हमारे राजकुमार की ध्वजा उड़ गई राजकुमार नहीं सक्खा काओ मधू और फुजा की तो चिंता ही मत करो ये तो तेरे रत पे जाके आटक गई अब ये उतारत हूँ काना मा मचड पुरानी सकट है तूट गई तो चोट लग जाएगी तुम्हें कच्छुना हो गदाओ सुनाना अपने ये सकट ना है ये तो मेरा रत है स्वामी मुझे मुझे यहां कौन ने कराया किसने की मेरी तपस्या भंग आपकी तपस्या तो तभी भंग हो गई थी स्वामी जब आपको ये तीर लगा था और आप अचेत हो गए थे पर बड़ी ही विचित्रबाद है वो तीर दुनीर से अपने आप चला कैसे और कैसे विश्णू उसीने की है मेरी तपस्या भंग उसीने चलाया है वो माया वीपी प्राइब टेते एंच, असम्यद्टी साहँ, कर्णाना से कर्कें डिल, झारी दिल, टो अवादी, तो और श्राइब आधे, प्राइब तो श्राइब। पाजा मेल गए, पाजा मेल गए काना बोद अधिक छोड़तो ना लगी लान से देख काना पर नील तो ना बढ़ गया है पैर में लगी है ना एक बड़ मुझे भी बहुत तीवरे लगी थी तो ना गया किवल प्रस्नाई पूस्चे रहोगी कोई मुझे उठाएगा भी काना संबाल के वैसे थोड़ा लाल तो लग रहा है काना लगता है पित्री चोट पीड़ा अधिक है क्या हाँ दाव बहुत अधिक है काना ख्या होगा काना चोट लगी है बहुत पीड़ा हो रही है क्या धड़ाउं से गिलाता चोट लगी है तो पीड़ा तो होगी ना पीड़ा हो रही है लगी है तो पीड़ा होगी ना अरे तो कुरोधित क्यों हो रही है यह सुदा चलो पट्टी बान देता हूँ रहने तो जी, पट्टी लगाने का समय ना है, मेरे पास हल्दी लगा लूगी, ठीक हो जाएगो. अभी कुछ बनों भी ना है, काना पुरूखा प्यासा आता ही होगो. सुधा पर? कही ना? औसदी लगानी पड़ेगी. तु घर चल, घर पर ओसदी लगा देती हूँ, तुझे. क्या होगो? कश्ट बढ़ गरे होगया? काना चला नहीं जा रहा है क्या? तो फिर नोग्यू ने हो. दाओ, मैया को पादा चला, मैं पहले देने गिर गयो. तु मेरा गर्से निकलना बंद कर देगी. आये पक्की बात है. अच्छा अच्छा, रो मति. मेरा घर यहां निकट नहीं है. आल ले चलती हूँ, फिर आउस दी लगा दूँ. तु ज़्ट सा ठीक हो जाएगो, फिर चले जाएगे आपने का. ठीके? चला. नहीं, मुझे मेरे मैया के पार सी जानों है. है? मैया को पतानों भी ना है. और म digitally के पेर सी जानों भी है. काना, तु छिंता मति कर. हम कैसे भी ताईजी को मना लेंगे. पर उन्हें तेरा गर से बाहर निकला बन ना करने देंगे. तच्छी? हाँ हाँ अच्छी चल तुझा गर ले चलते है कि तो अच्छो होतो ना यदि काना मेरे घर आने के लिए मान जातों फिर अपने हाथों से बहुत प्यार से माखन खिलाती है कि हाँ बस काना अब कुछी दूर आ रहा है खंगर पहुचने वाले है मैं भी ना कैसी कैसी कलपना करने लगी ना जाने काना का मेरे घर आना और माखन खाना मेरे भाग में लिखा है भी किना चिंता मत करो जानकी अपनी माखन चोरी लिला का आरम मैं तुमारे घर से ही करूँगा लगता है घर पहुचने की प्रसनता में तेरे पाग की पीड़ा अपने आपी जमापत हो गई नाना ताव बहुत कश्टे सची हाँ हाँ चलो सीग्र चलो हाँ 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 अप्ती अदिक्तों इकस की माराश्य। और गस्वाँ ची माराश पीड़ा के लिए ये ओशेदी मेरी वास्तविक पीड़ा वो विश्णू अवतार है इसलिए ये ओशेदी मुझे कोई लाब नहीं देने वाली लाब होगा और किस वस्तों से होगा ये भी मैं जानती हूँ भाराश कृपिया आईए मेरे साथ कानहा को गए कित्ती देर हो गई यहां मैं उसकी स्वरती में बाबली हुई जा रही हूँ पता न वहां उसे एक बार भी मेरा स्मरन भी हुआ होगो की ना वो तो मगन होके खेल रहा होगो मैं भी ना कचो अधिकी सोचती हूँ सच्ची आ क्यों मेरा काना आ क्यों में पता बाली हुआ है आ क्यों मैं पता हुआ है तादरा जै क्या होगा हाँ खना चोट लगई क्या क्या होगो काना पीडा हो रही है लल्ला हाँ कित तो बूला है जै अभी पल भर पहले तक कस्ट बूल कर मुश्कुरार होतां पर अपनी मैया को दीखते ही सारा कस्ट फिर से स्मारन होगा हो इसे मैं अभी हल्दी का लेप लेके आते हूँ फिर तेरी सारी पीडा ऐसे लुपत हो जाएगी लल्ला बस कुछ समय परतिक्सा कर ले तेरी मैया से तो कस्ट को भी भै लगतु है देखना जैसे भी वह लेप लगाएंगी कस्ट ऐसे भाग जाएगो मैं अभी है वह लेवाएण व्रुआ मैं कर दो कस्टेता- है मैं या इसले होगरा बस लल्ला देख जे हल्दी का लेप है जे बहुत चमतकारी होतो है कहीं भी कट जाए या कहीं चुप जाए रख निकलाए कित्ती भी पीड़ा क्यों ना हो जे सब ठीक कर देतो है मैया आपको वे तो चोट लगी है जे तो कच्छो ना है लल्ला उंगलियां है पंथ जिसकी सीख जीवन ग्रंथ जिसकी जन नीबन करती सिजन होती ममता तो अनन तुसकी माता ओ माता तु ही सारे जग के है विधाता प्रेम है तेरा ऐसा निराला विवश हो कर आए जग पाला यशो मती मैया के नंद लाला यह हल्दी का लेपे मैया यह बहुत चमकारी होतो है कहीं भी कट जाए जुप जाए या रहत निकाल लाए यह भी पुरीना हो सब तीक कर दोते हैं कित्ता सक्ति साली है मेरा लला कित्ती सक्ति साली है मेरी मैया बस कुछी समय में तेरा घाओ सूख जाएगो फिर घाओ स्वयम पूछेगो तुछ से काना जे कस्त क्या होतो है अच्छा सक्ची सक्ची बताओ कौन सी सरारत की तुने काना की इत्ती अधिक चोट लग गई कैसा संजोग है ना यह सुदा मैया और लल्ला को एक ही दिन चोट लगी है ना यह संजोग ना है नंद जी बता किसकी बूल से लगी है यह चोट किसकी बूल से लगी है